क्योंकि TameerEasy है।
हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नजफ़ राजा। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। नाजरीन, घर बनाते वक्त हर लगने वाली ईंट आपके घर की खूबसूरती और मजबूती की ज़ामिन होती है। तो जब भी आप घर बनाएं तो ये ज़रूरी है कि आपको brickwork की कुछ construction का, उसकी टेक्निकलिटीज़ का आइडिया होना चाहिए। और इस हवाले से आज हम brickwork पे बात करेंगे, बहुत सारी डिटेल्स जानेंगे और ये सारी बातें आज हम डिस्कस करेंगे एक एक्सपर्ट के साथ। आज हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में अशर नसीम साहब, जिनका 30 इयर्स का एक्सपीरियंस है construction के अंदर। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम।
सर, आज हम बात करेंगे brickwork के हवाले से और बहुत सारी डिटेल में बात करेंगे ताकि हमारे नाज़रीन जान सके कि किस तरह कंस्ट्रक्ट किया जाता है एक बिल्डिंग। तो सबसे पहले बताइए कि brickwork क्या है?
Brickwork बेसिकली आपके घर का स्ट्रक्चरल पार्ट है। ये जो हम जिसको नॉर्मल लैंग्वेज में चुनाई भी कहा जाता है, ये इसके दो पार्ट होते हैं, एक brick और एक मोर्टार।
ओके,
जब इन दोनों को कंबाइन कर लिया जाता है तो ये इसको brickwork कह सकते हैं या इसको चुनाई कह सकते
ठीक है, ठीक है। अच्छा, जब हम brickwork brickwork की बात करते हैं तो बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ का बहुत सारे लोग जिक्र करते हैं। आम तौर पे आम इंसान को नहीं पता होता कि ये किस बारे में बात की जा रही है। तो अगर हम टेक्निकलिटीज़ का जिक्र करें तो इस पर ज़रा रोशनी डालिए, किस तरह आप इलेबोरेट करेंगे इसको?
हैं। देखिए, brickwork दो तरह के होते हैं। एक, एक को हम सब स्ट्रक्चर कहते हैं, जो हमारे फ्लोर लेवल या डीपीसी लेवल से नीचे का पार्ट होता है उसको सब स्ट्रक्चर कहा जाता है, जिसको हम फाउंडेशंस भी कहते हैं।
ठीक है, ठीक है, ओके।
और दूसरा पार्ट जो हमारे डीपीसी लेवल का अपर पोर्शन होता है, जो हमें नज़र आता है ज़मीन से ऊपर, उसको हम सुपर स्ट्रक्चर कहते हैं।
अब brickwork की हम बात करें, हम बात करें बिल्डिंग की, तो फाउंडेशन की जब बात की जाती है तो सब स्ट्रक्चर सबसे पहले आता है। तो इस पे ज़रा बताइए कि सब स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और जब हम कोई भी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो अगर हम किसी एक्सपर्ट से बात कर रहे हैं तो उससे हम क्या मज़ीद सवाल कर सकते हैं?
देखिए, सब स्ट्रक्चर में सबसे पहले तो जो क्वालिटी ऑफ brick है वो बड़ी मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि ये बिल्डिंग का वो हिस्सा है जिसने आपके बिल्डिंग के लोड को कैरी करना है।
ठीक है,
इसमें सबसे ज़रूरी ये है कि अंडर बर्ड ब्रिक्स, जिसको आम ज़ुबान में पीली ईंट कहते हैं, वो इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए।
ठीक है,
आप इस पर ओवर बर्ड brick, जिसको आम ज़ुबान में खिंगर ईंट भी कहा जाता है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है।
अच्छा,
इसमें आपका जो मोर्टार है वो बहुत कलीदी किरदार अदा करता है।
हम्म,
इसके लिए मोर्टार के भी दो कंपोनेंट हैं, one is cement and the other is sand. Sand को बिल्कुल मट्टी से मट्टी उसमें मिक्स नहीं होनी चाहिए, प्योर सैंड, प्योर सैंड होनी चाहिए।
तो रेशो कितना? प्योर सैंड हो, ठीक है।
जी जी, रेशो आप इसमें वन इस टू फाइव भी रख सकते हैं, वन इस टू सिक्स भी रख सकते हैं। इसमें ज़रूरी है कि उसकी जो मिक्सिंग है वो होमोजीनियस होनी चाहिए।
ओके,
रिकमेंडेड तो ये है कि आप प्रॉपर मिक्सर से इसकी ड्राई मिक्सिंग करें और उसके बाद आप इसमें एटलीस्ट वन मिनट तक वेट मिक्सिंग करें और, और मोटर को थर्टी मिनट्स से ज़्यादा उसके बाद इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें इसके बाद फिर सीमेंट का इनिशियल सेट स्टार्ट हो जाता है।
ठीक है। सर, ये जितने भी आपने टेक्निकल वर्ड्स बोले, अगर इसको सादा ज़बान में हमारे नाज़रीन के लिए थोड़ा सा अगर आप मज़ीद रोशनी डाल दें तो ज़रा बेहतर हो जाएगा।
इसमें मेरा कहने का मकसद ये है कि मसाला जो बनाता है एक मिस्त्री, उसको आधे घंटे के अंदर अंदर उसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए।
ठीक है। ओके।
अगर वो इस्तेमाल नहीं करता तो उसको डिस्कार्ड कर देना चाहिए या उसको फेंक देना चाहिए, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ वो नहीं रहती आधे घंटे के बाद जो एक फ्रेश मोटर की स्ट्रेंथ होती
हम्म। ठीक है। अच्छा, आफ्टर अप्लाई दैट मसाला तो उसमें क्या एक आएगा प्रोसेस या पैटर्न? क्योंकि पानी लगाने वाला भी एक हिस्सा होता है कि इतने वक्फे से आपने उस जो एक स्ट्रक्चर खड़ा किया है उस पर पानी लगाना है, नहीं लगाना है, क्या उसका एक प्रोसेस है?
है। एक्चुअली सबसे पहले तो जितनी भी आपने ब्रिक्स यूज़ करनी है उसको बिल्कुल वेट कंडीशन में आपने ले करना है चुनाई के अंदर। बिल्कुल वेट होनी चाहिए ब्रिक्स जब आप उस चुनाई स्टार्ट करें।
हम्म।
और मसाला आपने बिल्कुल लेवल में रखना है, मतलब आपने एक जिसको हम ये नॉर्मल मिस्त्री कहते हैं ठांस में, ठांस मीन्स होता है कि हर रदे का अपना एक लेवल होता है और वो सारा लेवल जो है ना वो उसको मेंटेन रखना चाहिए थ्रू आउट द वॉल।
अच्छा अच्छा, ज़बरदस्त, ठीक है।
तो इस तरह आप इसकी जो है construction ऑफ डीपीसी तक इसमें ला सकते हैं।
अच्छा, ये तो हमने बात कर ली सब स्ट्रक्चर की। अगर हम सुपर स्ट्रक्चर की बात करें, जो अक्सर हम देखते हैं बिल्डिंग का डिज़ाइन और खूबसूरत लग रही है, बहुत खूबसूरती से बनाई गई है, उस पर अगर बात करें तो किस तरह रेशो हम मेयर करते हैं, किस तरह उसका स्ट्रक्चर खड़ा किया जाता है और उसको किस तरह हम बेहतर डिज़ाइन कर सकते हैं?
देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक स्ट्रक्चर आपकी किसी भी बिल्डिंग का ये स्ट्रक्चरल पार्ट है।
हम्म।
एस्थेटिकली इसमें आर्किटेक्चरल अभी जाहिर है वो जब आप प्लास्टर करेंगे और उसकी फिनिशिंग करेंगे आफ्टर ग्रे स्ट्रक्चर, ये अभी हम इसके सिर्फ स्ट्रक्चर और इसकी मजबूती की बात कर रहे हैं।
आफ्टर ग्रे स्ट्रक्चर. हम्म। ओके।
जो सुपर स्ट्रक्चर की brick work है उसमें जिन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए उसमें फिर मैं दोबारा अर्ज करूंगा कि इसमें well burnt bricks, not under burnt, जिनकी स्ट्रेंथ अच्छी हो, अव्वल ब्रिक्स यूज़ करने चाहिए।
Okay. हम्म।
मसाला बिल्कुल मट्टी से क्लियर होना चाहिए, उसकी मिक्सिंग अच्छी होनी चाहिए, आपकी जो चुनाई है वो प्लम में होनी चाहिए या जिसको हम साल कहते हैं, साल में होनी चाहिए और ठांस में होनी चाहिए और एक अच्छे कारीगर से इसको काम करवाना चाहिए।
ठीक है। हम्म। अगर हम नाइन इंच की वॉल क्रिएट कर रहे हैं उस मोमेंट के अंदर, तो किन किन चीज़ों का हमें ख़ास ख्याल रखना चाहिए?
देखिए, चुनाई के वक्त पाँच छः चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे फिंगर टिप पे होनी चाहिए। सबसे पहले अव्वल ईंट इस्तेमाल हो, ईंट की क्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए।
ठीक है।
दूसरी चीज़, इसमें आपका जो मोटर है वो मोटर की मिक्सिंग अच्छी तरह हो और उसमें जो उसकी वर्कमैनशिप अच्छी होनी चाहिए।
हम्म।
और ब्रिक ले करते हुए आपने अक्सर देखा होगा ब्रिक्स के ऊपर एक टैग बना होता है जिसको हम फ्रॉक कहते हैं टेक्निकल लैंग्वेज।
बिल्कुल बिल्कुल।
उस फ्रॉक को अपर साइड पे रखना चाहिए। नॉर्मली मिस्त्री अपनी ईज के लिए उस फ्रॉक को डाउनवर्ड कर देते हैं, जो कि टेक्निकली ठीक नहीं है।
ठीक है। सही।
फ्रॉक को अपवर्ड रखना चाहिए, वो मोटर गैप होता है, एग्जैक्टली वो मोटर उस उस गैप का मकसद जो होता है वो मोटर को की प्रोवाइड करना होता है।
जिसमें थोड़ा सा गैप होता है, आप उसकी बात करें। ठीक है। हम्म।
सिमिलरली जब आप 4.5 इंच की चुनाई करते हैं तो उसमें आपके जो इसको हम टेक्निकली स्ट्रेचर्स कहते हैं, यानी कि जो brick का जो बड़ा फेस है वो हमें नज़र आता है, उसमें सब रदे जो हैं, सब रदे उसमें स्ट्रेचर्स में लगते हैं और आपके जो जॉइंट्स हैं वो एग्जैक्टली brick के सेंटर में आते हैं।
ओके। ठीक है। ठीक है।
इसी तरह और जो 4.5 इंच की जो चुनाई है उसको वन डे में थ्री टू फोर फीट से ज़्यादा नहीं करना चाहिए।
ओके।
उसकी वजह यह है क्योंकि चूँकि इसकी विड्थ कम होती है, इसके टिल्ट होने का डर होता है।
हम्म। ठीक है।
नॉर्मली हम थ्री टू फोर फीट से ज़्यादा एक दिन में इसको बिल्ड नहीं करते।
अच्छा सर, अभी तक जितनी भी हमने कॉन्वर्जेशन की है उसमें आपने एक चीज़ का बड़ा बार बार जिक्र किया, वो रेशो का और किस तरह अप्लाई किया जा रहा है वो मसाला और वो जो बना हुआ है मोटर। सर मुझे ये बताइए कि ईंट के ऊपर जब वो कवरेज लग गई है सीमेंट की, तो कितना ऐसा कभी कभी ऐसा भी हम देखते हैं कि दीवार में बहुत ज़्यादा ईंट नज़र आ रही होती है, मसाला कम लगा होता है, तो किस तरह हम उसको बैलेंस कर सकते हैं, या अगर हम दीवार को मेजर कर रहे हैं या देख रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं कि ये ठीक बनी है नहीं बनी, किस तरह हम मिस्टेक निकाल सकते हैं ताकि हम एरर को उसी वक्त ग्रैब कर सकें?
देखिए, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया आपको, मोटर की हाफ इंच की थिकनेस आनी चाहिए।
ओके ओके।
बिल्कुल इसको हर रद्दे के बाद हाफ इंच की थिकनेस, जब आप एक ईंट लगाएं उसके ऊपर हाफ इंच का मोटर की लेयर आए, इसको जब हम कहते हैं ठांस में चुनाई यही होती है जब आप लेवल में करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
हर आपका रदा जो है वो बिल्कुल लेवल में होता है।
ठीक है।
एक एक वो लेवल में होना चाहिए और दूसरा वो प्लम में होना चाहिए।
हम्म।
ये दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं।
अच्छा सर, एक खूबसूरत घर के लिए मजबूती बड़ी ख़ास है, क्योंकि किसी भी दीवार को अगर आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, खड़ा कर रहे हैं, तो उसकी मजबूती होनी चाहिए। तो किस तरह उसकी मजबूती बरकरार रखी जा सकती है, एक अच्छा मेजरमेंट के थ्रू या उसका जो हम बना रहे हैं एक रेशो उसके थ्रू?
ये इस पर तमाम चीज़ें अपना किरदार अदा करती हैं। इसमें मटेरियल्स की क्वालिटी, वर्कमैनशिप, ये बहुत ज़रूरी है। जब भी आप brick masonry करें उसको at least six to seven days उसकी क्योरिंग, जिसको हम आम ज़ुबान में तराई कहते हैं, at least six to seven days उसकी क्योरिंग ज़रूर होनी चाहिए, ताकि उस, इससे उसकी मजबूती बहुत ज़्यादा बढ़ सकती
अच्छा। हम्म। अच्छा, इसके अलावा एक तो क्योरिंग की बात की, पानी लगाना, लेकिन इसके अलावा कोई और भी प्रोसेस है जिसका ख़ास ख्याल रखना चाहिए दीवार बनाने के बाद?
है। जी, नॉर्मली मिस्त्री ये करते हैं कि जब वो मोटर लगाते हैं वो सिर्फ हॉरिजॉन्टल लेयर जो है ना उसकी मसाले की लगाते हैं, जबकि हमें इसकी ब्रिक्स के जो वर्टिकल जॉइंट्स हैं उनमें भी मोटर हमें लगाना चाहिए, ताकि उसकी दोनों तरफ बॉन्डिंग जो है ना वो मजबूत हो और इससे हमारी दीवार जो है वो काफ़ी मजबूत बनेगी।
ठीक है। अच्छा, ज़बरदस्त, मतलब हॉरिजॉन्टल तो लगाएं लेकिन वर्टिकल भी लगाएं, ये भी बहुत ज़रूरी है।
वर्टिकल भी लगाएं। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
Thank you so much sir, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और डेफिनेटली हमारे नाजरीन को भी अच्छा लगा होगा और brick work के हवाले से उन्होंने बहुत सारी डिटेल में बातें जानी होंगी। और अगर बहुत सारे मज़ीद सवालात रह गए हैं आपके तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट भी कर सकते हो और TameerEasy की वेबसाइट विजिट भी कर सकते हैं। तब तक दीजिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।
construction से रिलेटेड रहनुमाई और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए TameerEasy dot com.
क्योंकि तामीर इजी है।